अस्सलाम वालेकुम, good morning and welcome back to my channel. I hope आप सब ठीक होंगे और खैरियत से होंगे। UK का वेदर माशाल्लाह बहुत खूबसूरत हो चुका है। गर्मी है, सर्दी भी होती है और कभी बारिश और कभी धूप, लेकिन बहुत अच्छा मौसम है और इस तरह का मौसम मुझे बहुत पसंद है। और अभी सुबह का वक्त है तो मैं सबसे पहले प्लांट्स को वाटर दे लूँगी, इसके बाद बर्ड्स का खाना और फिर दूसरे काम। और यहाँ पर जिस तरह का मौसम है, आज मुझे बिल्कुल भी बाहर जाने को दिल नहीं चाह रहा था, लेकिन जो वीकली ग्रोसरी है वो करने के लिए जाना है। और मेरे व्लॉग में आपको वीक में एक बार ग्रोसरी ज़रूर ही दिखाई देगी और मेरे देखने वाले पसंद करते हैं, इसलिए मैं ग्रोसरी को ऐड करती हूँ। और आज मैं कहाँ जा रही हूँ ये मैं आपसे आगे चल के शेयर करती हूँ। मुझे एक भाई ने कहा था लास्ट टाइम व्लॉग में कि आप वाटरिंग कैन के बदले कोशिश करें कि एक पाइप रख लें जो हाउस पाइप होता है, तो आप उसके साथ पानी दिया करें। तो मेरे पास वो भी है, लेकिन इतनी ज़्यादा प्लांट्स या बहुत बड़ी जगह नहीं है जहाँ मैं पाइप से पानी प्लांट्स को दूँ। तो मुझे अच्छा लगता है, मेरे हस्बैंड को भी पसंद है, हम वाटरिंग कैन से ही पानी भरते हैं, क्योंकि एक तो इससे हमारी एक्सरसाइज हो जाती है और दूसरे नंबर पर आप देख सकते हैं कि सभी प्लांट्स के ऊपर फ्लावर्स हैं, तो अगर हम पाइप से देंगे तो ऊपर की तरफ हम पानी नहीं दे पाएंगे और अगर हम ज़ोर से प्रेशर वाला पानी डालेंगे तो इनके फ्लावर्स टूट जाएंगे। तो हमारी बहुत कोशिश होती है कि हम फ्लावर्स ना टूटने दें और बहुत जेंटली पानी हम इनमें ऐड करते हैं। तो इस वजह से मैं वाटरिंग कैन को ज़्यादा प्रेफर करती हूँ इंस्टेड ऑफ पाइप। प्लांट्स को वाटर करने के बाद अभी मैं बर्ड्स का खाना रख लूँगी और उनका पानी वैसे तो पहले रहता है, लेकिन सुबह के वक्त फिर मैं ठंडी टैप से थोड़ा सा ठंडा पानी यहाँ पर रख देती हूँ। अगर मेरी आवाज़ कहीं तक पहुँच रही है तो आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप लोग किसी गर्म कंट्री में हैं जैसे कि इंडिया या पाकिस्तान में, तो प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है कि आप कोशिश कीजिए कि अपने घर के बाहर, अपने सहन में, अपने छत पर किसी भी चीज़ में थोड़ा सा पानी डाल कर रख दें और थोड़े से अगर पॉसिबल हो सके तो दाने रख लें। कुछ दिन पहले मैंने एक दो वीडियोस देखी जिसमें बच्चे वीडियोस बना रहे हैं कि परिंदे तड़प रहे हैं पानी के बगैर और उनको सिर्फ व्यूज़ के लिए वो वीडियो चाहिए थी, लेकिन वो ये बात क्यों नहीं सोच रहे थे या समझ रहे थे कि वो परिंदों को पानी की ज़रूरत है। अगर वीडियो बनाने के बजाय हम उन परिंदों को थोड़ा सा पानी दे देते तो परिंदे शायद बच जाते, क्योंकि एक वीडियो जो मैंने देखी थी उसमें परिंदे तड़प रहे थे और दूसरी वीडियो जो मैंने देखी थी उसमें वही परिंदे मरे पड़े थे और दूसरे चैनल पे उसकी वीडियो बनाकर लगाई जा रही थी सिर्फ व्यूज़ लेने के लिए। और ये वीडियो जो मैंने देखी थी वो थी पाकिस्तान से। मैं बिल्कुल भी किसी ऐसे इंसान या ऐसे चैनल के बारे में बात करना पसंद नहीं करती हूँ, लेकिन सिर्फ़ और सिर्फ ये चीज़ जो मैंने देखी, मैंने सोचा आप लोगों से मैं ज़रूर शेयर करूँगी। अगर प्लीज़ आप लोग ऐसे किसी भी इंसान को देखें तो उसके बारे में रिपोर्ट कीजिए। अगर तो यहाँ पर ऐसी कुछ हरकत होती तो इस वक्त उन बच्चों को अच्छे से सबक भी सिखाया जाता। लेकिन वो जो वीडियो थी वो मैंने पाकिस्तान से देखी थी, लेकिन वहाँ आप सभी जानते हैं कि क्या असूल हैं, कोई रूल्स नहीं है इन चीज़ों के बारे में। लेकिन अगर हम लोग स्कूल्स, कॉलेजेस में और घरों में अपने बच्चों को ये चीज़ें सिखाएँ तो काफ़ी हद तक कामयाब हो भी सकते हैं। और हर घर में ये सिस्टम तो है ही नहीं है, क्योंकि घरों में भी बहुत अच्छी तरबियत की जाती है और काफ़ी सारी जगहों पर ऐसे बच्चे हैं जो विदाउट माँ बाप के कहे पर परिंदों और जानवरों की देखभाल करते हैं। तो ये जो बच्चे थे ये किसी गांव के थे और बस कैमरा उठा के कुछ भी वीडियोस बनाते हैं और कुछ भी सोचते समझते नहीं हैं सिर्फ व्यूज़ लेने के लिए। तो उनसे दरख्वास्त है अगर मेरी ये वीडियो देख रहे हैं कि इस तरह की हरकतें करना बंद करें। इंस्टेड ऑफ ये हरकतें करने के अगर वो अच्छे काम करें तो शायद उनकी वीडियो ज़्यादा आगे जाएगी। अभी आती हूँ अपने व्लॉग की तरफ। तो सारे काम मुकम्मल करने के बाद मैं गई थी लिडल, और लिडल से वहाँ पर मैं शूट नहीं कर पाई थी क्योंकि बहुत ज़्यादा रश था, तो मैंने सोचा मैं अभी घर चल के ही shopping दिखा दूँगी। तो ये मेरी जो वीकली ग्रोसरी होती है वही है, फ्रूट्स, वेजिटेबल्स, उसके अलावा चिप्स, फ्राइज़ वगैरह और क्रिप्स वगैरह हैं, ऑनियन है, टिन पाइनएप्पल मैंने लिए हैं क्योंकि मुझे पिज़्ज़ा बनाना है और पिज़्ज़ा में मेरी बेटियां पाइनएप्पल बहुत पसंद करने लगी हैं, तो इसलिए मैं टिन वाले लेके आई हूँ। मिल्क और योगर्ट वगैरह था। और ये जो चीज़ों के ऊपर आपको अगर कोई डेट दिखाई देती है तो प्लीज़ इग्नोर कीजिएगा, क्योंकि वीडियो तीन चार दिन पहले शूट की जाती है, फिर उसे एडिट किया जाता है, वॉइस ओवर करके आप तक पहुंचाने में तकरीबन चार या पाँच दिन लग जाते हैं। तो डेट आगे पीछे अगर हो जाए तो उसके लिए मैं माज़रत चाहती हूँ। ग्रोसरी वगैरह को डिसइनफेक्ट करके मैंने उसकी जगह पर रख दिया था और अभी मैं आ चुकी हूँ किचन में और आज मैं बनाने जा रही हूँ bhindi, और ये बहुत ही सिंपल सी bhindi मैं बनाती हूँ और इसकी फुल तफसील से रेसिपी मैंने अपने चैनल पर पहले से शेयर की है, लेकिन वो काफ़ी पीछे चली गई थी, इसलिए मैंने सोचा कि आज मैं जल्दी जल्दी से इसकी रेसिपी भी शेयर करती हूँ। मेरी bhindi बिल्कुल सिंपल होती है और खाने में ज़्यादा हैवी भी नहीं होती है। यहाँ आपने जैसा कि देखा मैंने ऑनियन चॉप किए हैं, थोड़ा सा कुकिंग ऑयल ऐड किया है, सोल्ट ऐड किया है और फिर इसको थोड़ा सा स्टर करके मैं थोड़ी देर के लिए ढांक दूंगी। जैसे ही ये ऑनियन थोड़े से ठीक होंगे तो थोड़े से सिर्फ इनको मैंने नरम करना है। इसके बाद मैं इसमें ऐड करूँगी टमाटो, और टमाटो में ही मैंने यहाँ पर देखिए ग्रीन चिली काट के डाली है, बसार डाला है जो लाल मिर्च का बसार होता है, और उसके अलावा थोड़ी सी हल्दी मैंने ऐड की है और ये सारी चीज़ें मैंने इसके अंदर ऐड करके थोड़ा मिक्स किया है। मिक्स करने के बाद तकरीबन दो टेबलस्पून पानी डाला है और इसको मैं थोड़ा सा गलने के लिए रखूँगी और साथ ही थोड़ी सी मैंने ये ऑप्शनल टमाटो प्यूरी ऐड की है सिर्फ कलर देने के लिए।
मैं फ़्रोज़न भिंडी बना रही हूँ, अगर आपके पास फ़्रेश है तो उससे बेस्ट तो कुछ हो ही नहीं सकता है। यहाँ पर मुझे, मेरे पास इस वक्त फ़्रोज़न ही अवेलेबल थी। तो जब ये मसाला भुन चुका है, यानी टमाटो और अनियन वगैरह का, तो इसमें मैंने भिंडी को ऐड किया है। भिंडी को ऐड करने के बाद इसे मैं अच्छे से भून लूँगी, क्योंकि इसमें जो जब फ्रीज़ की होती है तो इसमें पानी भी काफ़ी ज़्यादा होता है। तो भूनने के बाद इस पर मैंने ढक्कन रख दिया है और इसको मैं बिल्कुल लो फ्लेम पे बंद करके तकरीबन 15 से 20 मिनट तक पकाऊंगी ताकि भिंडी गल जाए। और जितनी देर में भिंडी बन रही थी, साथ ही साथ यहाँ पर मैं सैलड और फ्रूट्स काट रही थी। और मैं ज़्यादातर अभी इन दिनों यही कोशिश करती हूँ कि जिस प्लेट में मैं सैलड रखती हूँ उसी प्लेट के अंदर ही थोड़ा सा फ्रूट भी रख देती हूँ ताकि बच्चे खा सकें, क्योंकि ऐसे फ्रूट्स बच्चे नहीं खाते हैं कई बार। और अगर एक टाइम पे फ्रूट दें और दूसरे टाइम पे सैलड, तो एक चीज़ को ज़रूर थोड़ा सा इग्नोर कर जाते हैं। तो मेरी यही कोशिश होती है कि ज़्यादातर खाने के साथ मैं फ्रूट्स और सैलड वगैरह रखूँ और बच्चे खा भी लेते हैं। और इन दिनों मैं ये जो एक प्लेट आपको दिखाई दे रही है, ये मैं खाने के साथ ज़रूर रखती हूँ और बच्चे भी शौक़ से खा लेते हैं। और ये देखिए, ये मैं लेके आई थी टेस्को से तकरीबन 2-3 दिन पहले। ये सारे एप्रिकॉट्स बीच से देखिए सारे के सारे ख़राब थे। देखने में बाहर से बहुत अच्छे लग रहे थे, लेकिन अंदर से सब बिल्कुल ख़राब और गले सड़े थे और एक में कीड़े भी थे, तो मैंने जल्दी से उठाकर उनको फेंक दिया है। और साथ ही मैं यहाँ पर ऑरेंजेस वगैरह भी कट कर दूँगी, क्योंकि ये बहुत मीठे बहुत अच्छे ऑरेंजेस हैं। ये मैं एस्डा से लेके आई थी। और साथ ये जो प्लेट में है ये ग्रेप्स हैं, सीडलेस ग्रेप्स, क्योंकि लास्ट टाइम जब मैंने अपने एक व्लॉग में दिखाए थे तो एक भाई ने बोला था कि बर्मिंघम में आपने जामुन कहाँ से लिए हैं, प्लीज़ हमें शॉप का ज़रूर बताइए क्योंकि वहाँ से मुझे भी लेने हैं। तो मैंने सच बताऊँ तो बर्मिंघम से क्या मैंने कभी भी UK में जामुन नहीं ख़रीदे हैं, क्योंकि जितनी देर में पाकिस्तान से यहाँ तक आते हैं जामुन ख़राब हो जाते हैं। और मेरे बच्चों ने कभी भी जामुन का टेस्ट भी ट्राई नहीं किया है, क्योंकि हम गर्मी में कभी पाकिस्तान गए ही नहीं और ना ही कभी इत्तेफाक हुआ है जामुन को ख़रीदने का। ये ग्रेप्स थे जो मैंने एस्डा से लिए थे, देखने में बहुत अच्छे थे और खाने में भी काफ़ी अच्छे थे, मीठे थे, लेकिन ये जामुन नहीं है। यहाँ पर देखिए हमारी भिंडी हो चुकी है रेडी और ये बहुत लाइट होती है, इसमें टू थ्री टेबल स्पून ऑयल ज़्यादा है, इससे ज़्यादा नहीं। और मैं कोशिश करती हूँ जब भिंडी या कोई ऐसी सब्ज़ी बनानी हो जो सूखी होती है तो उसे मैं नॉन स्टिक पैन में बनाती हूँ ताकि ज़्यादा ऑयल ना डालना पड़े, क्योंकि अगर ज़्यादा ऑयल हो तो इस तरह की चीज़ खा के काफ़ी हैवी फील होता है। और अभी मैं बनाने जा रही हूँ मिंट पाउडर, जो बहुत ही आसानी से आप पाँच मिनट के अंदर अंदर घर पर बना सकते हैं। और मिंट पाउडर मैंने बनाने के लिए पहले से मैंने पुदीने को धो लिया था, सुखा लिया था और सुखाने के बाद उसके सारे पत्ते मैंने अलग कर दिए थे टहनियों से। और ये देखिए मैंने इसको इसमें एक प्लेट में फैला कर रख दिया है और फैलाने के बाद इसे मैंने माइक्रोवेव में टू मिनट्स के लिए रखा था। और टू मिनट्स के बाद ये देखिए ये हाथों से ही आपको इस तरह से जब आप इसको मसलेंगे तो ये काफ़ी क्रंची हो चुका है और ये पाउडर बन जाएगा।
इसको आपको बिल्कुल भी ग्राइंड वगैरह करने की ज़रूरत नहीं है, ये हाथों से ही पाउडर बन जाता है। फिर मैंने एक सिफ ली थी, उसमें इसको छान लिया था और जो फिर से बच गया है उसे एक मिनट के लिए दोबारा मैंने माइक्रोवेव में रखा था ताकि वो दोबारा से क्रंची हो जाए और जो रह गया है उसका भी पाउडर बन जाए। आप लोग घर पर मिंट पाउडर इस तरह बहुत आसानी से बना सकते हैं और ये देखिए सिर्फ थ्री मिनट्स के अंदर अंदर यहाँ तक ये सारा हो गया था और विद इन फाइव मिनट्स आप ये पूरे का पूरा पाउडर रेडी कर सकते हैं। अगर आप जहाँ पर रहते हैं वहाँ धूप ज़्यादा है तो आप धूप में रख सकते हैं। तीन चार घंटे में पुदीने के पत्ते बहुत अच्छे से ड्राई हो जाते हैं धूप में, तो आप इस तरह से करके बना सकते हैं। तो ये देखिए बहुत आसान सी रेसिपी ही कह सकते हैं, मैंने आपसे शेयर की है। I hope आपको अच्छी लगी होगी। और आज का व्लॉग भी मेरा यहीं तक था। I hope आपको अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा please like, subscribe, share with your friends and family. मैं बहुत जल्द मिलती हूँ किसी नए व्लॉग के साथ, कुछ नई चीज़ों के साथ, कुछ नई बातों के साथ। तब तक मुझे दीजिए इजाज़त और मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपको ये मिंट पाउडर वाला कैसा लगा। अल्लाह हाफिज़।